आज की ताजा खबर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए रिलायंस की सालाना जनरल मीटिंग में रिलायंस इन्डिस्ट्रीज के चेर्मेन मुकेश अमबानी ने जियो की ब्रॉडबैंड सर्विस जियो गीगा फाइबर को लॉंच करने की घोशना की उन्होंने बताया की ये सर्विस देज भर के 1100 शहरों में शुरू होगी जबकि इसके लिए 15 अगस्ट से रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगे जियो की इस ब्रॉडबैंड सर्विस का ट्रायल काफी पहले से शुरू हो गया था जियो गीगा फाइबर सर्विस के अंदर कंपनी दो तरह की सर्विस देने जा रही है पहली सर्विस गीगा फाइबर राउटर है और दूसरी सर्विस गीगा फाइबर से टॉप बॉक्स है गीगा फाइबर राउटर के जरिये यूजर्स को इंटरनाट, कनेक्शन और वाइफाई कनेक्शन दिया जाएंगे जबकि गीगा फाइबर से टॉप बॉक्स के जरिये 600 चैनल देने की बात कही जा रही है मुकेश अमबानी ने बताया कि सेड टॉप बॉक्स को किसी भी टीवी से कनेक किया जा सकता है और इससे टीवी को वो इस कमांड के जरिये ही कंट्रोल किया जा सकेगा